नमस्कार दोस्तों, मैं AshokArya स्वागत करता हूं अपने YouTube channel health यात्रा में। आज हम बात करेंगे एनीमिया, जिसे हम रक्त अल्पता या रक्तहीनता भी कहते हैं। जब शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाती है तो उस स्थिति को एनीमिया कहते हैं। एनीमिया ज़्यादातर बच्चों और महिलाओं में पाया जाता है, खासकर गर्भवती महिलाओं में, क्योंकि गर्भवती महिलाओं को बढ़ते हुए शिशु के लिए भी रक्त बनाना पड़ता है। ज़्यादातर भारत में लगभग अस्सी परसेंट से भी ज़्यादा महिलाओं को यह बीमारी पाई जाती है। ज़्यादातर एनीमिया आयरन की कमी के कारण होता है, जिससे कमजोरी, आलस्य, आपको उदासी, ज़्यादा काम करने पर सांस का फूलना और ऐसे बहुत से कारण हैं या लक्षण हैं, जैसे आपके नाखूनों का रंग सफ़ेद हो जाना, चेहरे का ग्लो कम हो जाना। इसमें जैसे भोजन में आयरन, विटामिन और प्रोटीन की कमी हो जाना, किसी विशेष जैसे चोट, बवासीर या पीरियड की वजह से खून का ज़्यादा बहना, मानसिक तनाव, चिंता की के कारण आदि बहुत से कारण होते हैं। अब बात करते हैं हम इसके निवारण और उपचार की। इसमें आप गुड़ और भुने चनों का प्रयोग कीजिए। पालक के रस में शहद मिलाकर पीने से बहुत लाभ मिलता है। गाजर का रस, अनार का रस, चकुंदर, पत्ता गोभी का रस और मौसमी, संतरा, केला, अमरूद, टमाटर, सेब आदि का सेवन कीजिए। मेथी, पुदीना, पालक आदि हरी सब्जियों का सेवन कीजिए। इसमें मुनाखा, अंजीर, खजूर, मेथी एवं हल्दी बहुत लाभकारी होते हैं। और यदि आप गेहूं के जवारे का रस पी सकते हैं तो वो बहुत लाभ देगा। और रोज दो तीन नीम के पत्ते खा लीजिए। अब बात करते हैं इसके कि इसमें योग का कितना महत्व होता है। योग के कुछ ऐसे आसन और प्राणायाम जो इसमें बहुत ही लाभकारी होते हैं। एनीमिया के लिए योग अभ्यास। सबसे पहले सूर्य नमस्कार। दोनों हाथों को सामने की तरफ जोड़ेंगे नमस्कार मुद्रा में। फिर श्वास भरते हुए दोनों हाथ ऊपर, श्वास छोड़ते हुए धीरे से नीचे, दोनों हाथ अपने पंजों के बराबर में रखेंगे। श्वास भरते हुए अपने दाएं पैर को पीछे की तरफ लेके जाएंगे।
श्वास छोड़ते हुए दोनों पैर पीछे संतुलन आसन की स्थिति में। फिर अष्टांग नमस्कार, उसके बाद भुजंगासन, के बाद पर्वतासन। फिर जो पैर पीछे लेके गए थे उसे ही आगे लेके आएंगे। श्वास भरते हुए, श्वास छोड़ते हुए दोनों पैर आगे की तरफ पाद हस्तासन। फिर श्वास भरते हुए हस्तोत्तान, श्वास छोड़ते हुए नमस्कार मुद्रा। ये हुआ सूर्य नमस्कार। इसी प्रकार अपने बाएं पैर से करना है और कम से कम ये छह बार आपको दोहराना है, एक बार दाएं पैर से, एक बार बाएं पैर से। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले अभ्यास की तरफ। अभ्यास पद्मासन। दोनों पैरों को सामने की तरफ फैलाएंगे। अपने दाएं पैर को अपनी बाएं थाई पर, बाएं जंघा पर रखेंगे और बाएं पैर को अपनी दाएं जंघा पर। ये हुआ पद्मासन। कमर गर्दन सीधी, दोनों हाथ ज्ञान मुद्रा में। प्रत्येक आसन को कम से कम तीन बार दोहराना है। अब यही स्थिति अपने दूसरे पैर से करेंगे। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले अभ्यास की तरफ। यहाँ से ही हम जाएंगे, पद्मासन की स्थिति में बने रहेंगे, योग मुद्रा आसन की तरफ। अपने दोनों हाथों को पीछे की तरफ लेके जाएंगे। अपने दाएं हाथ की कलाई को बाएं हाथ से पकड़ेंगे, श्वास भरेंगे और श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे आगे की तरफ और अपने माथे को जमीन से टिका देंगे। कुछ देर यहाँ पर रोकेंगे, उसके बाद धीरे धीरे श्वास भरते हुए वापस। अब बढ़ते हैं हम अपने अगले अभ्यास की तरफ। अगला अभ्यास है पश्चिमोत्तानासन। दोनों पैरों को सामने की तरफ फैला लीजिए, पं, आपके पंजे अंदर की तरफ खींचे हुए, घुटने सीधे, और यहाँ से श्वास भरते हुए दोनों हाथ ऊपर की तरफ, कमर को सीधा कीजिए, पेट को अंदर, और श्वास को छोड़ते हुए पेट को अंदर की तरफ खींचिए और पूरा आगे की तरफ जाने का प्रयास। अपने दोनों अंगूठों को पकड़िए और माथे को अपने घुटनों से लगा दीजिए। ये हुआ पश्चिमोत्तानासन। अब धीरे से श्वास भरते ऊपर, अब अगले आसन की तरफ बढ़ते हैं, पीठ के बल लेट जाएंगे। अगला आसन उत्तान पादान आसन। उत्तान पादान आसन कल भी हमने किया था एलर्जी के लिए। अब श्वास भरते हुए अपने दोनों पैरों को तीस डिग्री के कोण पर लेके जाएंगे, वहां पर कुछ देर रुकेंगे अपनी क्षमता अनुसार। उसके बाद धीरे धीरे साठ डिग्री और उसके बाद धीरे से नब्बे डिग्री पर लेके जाएंगे। उत्तान पादान आसन नब्बे डिग्री पर जब आपके दोनों पैर चले जाए तो इस स्थिति को अर्धहलासन भी बोलते हैं। और धीरे धीरे वापस। प्रत्येक आसन को कम से कम तीन बार दोहराना है। आप पहले इस आसन को एक एक पैर से करेंगे। अब अगला आसन हुआ हमारा सर्वांग आसन, जो हमने कल भी किया था एलर्जी के लिए। एलर्जी के लिए हमने जो वीडियो बनाई थी उसमें बहुत ही अच्छी जानकारी दी गई है, उसे आप देख सकते हो। सर्वांग आसन, श्वास भरते हुए गए, पैरों को सीधा रखेंगे, कुछ देर यहाँ पर रोकेंगे, फिर उसके बाद धीरे धीरे श्वास छोड़ते हुए वापस, धीरे धीरे वापस। अब अगला आसन शवासन की स्थिति में आ जाए, दोनों पैरों के बीच में एक से डेढ़ फीट का अंतर, दोनों हाथ शरीर के बराबर में, हथेलियां ऊपर की तरफ। धीरे से वापस आएंगे, बाएं तरफ से करवट लेते हुए बैठ जाइए किसी भी सुखमय आसन में, चाहे तो सुखमय आसन, पद्मासन, अर्ध पद्मासन, कोई भी आसन जिसमें आप सुखपूर्वक बैठ सकते हैं। अब बात करते हैं प्राणायाम। इसमें हम तीन प्राणायाम और एक क्रिया जिसे हम कपालभाति कहते हैं। सबसे पहले कपालभाति का अभ्यास करेंगे, फिर भस्त्रिका प्राणायाम, फिर अनुलोम प्राणायाम, अनु, अनुलोम विलोम प्राणायाम, फिर उसके बाद भ्रामरी प्राणायाम। सबसे पहले कपालभाति के लिए तैयार कीजिए अपने आप को। दोनों हाथ दोनों घुटनों पर ज्ञान मुद्रा में, पहली उंगली अंगूठे से मिली हुई, कमर गर्दन सीधी, श्वास को बाहर की तरफ फेंकना है। कपालभाति का अभ्यास हमने एलर्जी के लिए भी किया था। अब अगला अभ्यास होगा हमारा भस्त्रिका। भस्त्रिका में हमें श्वास लेना है और श्वास को छोड़ना है।
ये हुआ भस्त्रिका। अगला अभ्यास अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम अभ्यास हमने कल एलर्जी के लिए भी किया था। अनुलोम विलोम अभ्यास में अपने दाएं हाथ के अंगूठे से अपने दाएं नाक को बंद कर लेंगे, बाएं हाथ को अपने ज्ञान मुद्रा में रखेंगे, धीरे धीरे श्वास लेंगे बाएं नाक से, फिर दाएं से लेंगे, बाएं से छोड़ देंगे। ये एक चक्र हुआ। इसी प्रकार कम से कम बीस से तीस चक्र को दोहराना है। अब अगला अभ्यास भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी प्राणायाम के लिए सबसे पहले अपने अंगूठों को अपने कान में डालेंगे, कान को बंद कर लेंगे, अपनी इंडेक्स फिंगर को माथे पर, भौं के ऊपर, आपकी बाकी उंगलियां इस प्रकार होगी और धीरे से श्वास लेना और श्वास छोड़ते हुए भंवरे की तरह गुंजन करना है। देखिए, ये हुआ भ्रामरी प्राणायाम। लगभग तीन से चार राउंड करने के बाद उसके बाद दो तीन लंबी गहरी श्वास लेना है। अतः आज हमने बात की एनीमिया, रक्तहीनता की। इसमें अगर ये आप अभ्यास करेंगे तो बहुत ही कारागार होंगे। इसी के साथ आशा करता हूं कि वीडियो के माध्यम से आपको लाभ मिल रहा हो। यदि आपको लाभ मिल रहा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकॉन का बटन दबा दें। धन्यवाद।